Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं दम आलू, जो बहुत ही ज़्यादा Tasty हैं और हम इसे बिना प्याज लहसुन के बनाएंगे। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम चार से पाँच कश्मीरी लाल मिर्च ले लेंगे। इसे बनाने के लिए आप कश्मीरी लाल मिर्च ही यूज़ करें, इसकी तरह की जो सादी मिर्च होती है ये ना लें, क्योंकि इससे सब्ज़ी बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगी। अगर आपके पास इस तरह की कश्मीरी लाल मिर्च साबुत ना हो तो आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर या फिर देगी मिर्च पाउडर जो मार्केट में इजीली मिल जाता है आप वो ले सकते हैं। और अब हम इन मिर्चों में से भी इनके बीज निकाल देंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी ना रहे। हमें इसका एक्चुअली कलर चाहिए, क्योंकि जो कश्मीरी दम आलू है उसका ब्राइट रेड कलर चाहिए, तो इसलिए हमने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है। और अब हम इसे इस पैन में डाल देंगे और साथ ही हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे और इसे गैस पर रख देंगे गर्म करने के लिए। और साथ ही हम इसमें दो चम्मच बारीक कटे हुए काजू या फिर काजू टुकड़ा डाल देंगे और साथ ही एक चौथाई कप पानी और डाल देंगे और उसमें बस एक उबाला आने देंगे। और देखिए इसमें एक उबाला आ चुका है, तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढक कर रख देंगे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए। और अब हमने यहाँ पर ये कुछ मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इसे हमने उबाल लिया है। इसे हमने सिर्फ एक सीटी आने तक उबाला था और उसके बाद हमने इसकी स्टीम निकाल दी थी, तो यानी ये सेवेंटी परसेंट उबले हुए हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे से उबले हुए नहीं हैं। और अब हम इन्हें टूथपिक से इस तरह से प्रिक कर देंगे ताकि ये सारी ग्रेवी के जो सारे फ्लेवर्स हैं अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। इसी तरह से हमने सभी आलूओं को प्रिक कर लिया है। और अब हमने यहाँ पर ये सरसों का तेल गरम किया है। इसे पहले धुआं उठने तक अच्छे से गरम कर लेंगे, उसके बाद इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जब ये अच्छा गरम है अभी भी, लेकिन अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। हम आलूओं को बीच-बीच में इस तरह से पलटते रहेंगे ताकि ये सब तरफ से इवनली अच्छे से गोल्डन हो जाएंगे। और ये देखिए हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। ये काजू और मिर्ची एकदम सॉफ्ट हो चुकी हैं, तो अब हम इन्हें ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इनका एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए हमने इसका स्मूथ और फाइन पेस्ट बना लिया है। और अब हम इस पेस्ट को इस बाउल में डाल देंगे। साथ ही हम इसमें एक कप गाढ़ा दही डाल देंगे। आप ध्यान रखें दही पुराना ना लें, दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम दम आलू के लिए कुछ साबुत मसालों को भूनेंगे यानी रोस्ट करेंगे। सबसे पहले हम ले रहे हैं एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, आधा बड़ा चम्मच सौंफ डालेंगे, एक छोटी चम्मच जीरा, एक हरी इलायची और साथ ही आधी छोटी चम्मच साबुत काली मिर्च ले लेंगे। और साथ ही थोड़ी सी दालचीनी ले रहे हैं और इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे।
अगर मसालों की बात करें तो मैं आपको बताना चाहूँगी जे एस डब्ल्यू मसाले बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के मसाले हैं और मैंने खुद इनके सैम्पल्स अपने किचन में यूज़ किए हैं। वैसे तो इनके सभी मसाले बहुत अच्छे हैं, लेकिन स्पेशली गरम मसाला मैं आपको कहूँगी कि बहुत ही ज़्यादा शानदार है, यानी आप इसे किसी भी डिश में डालेंगे उसका फ्रेगरेंस, उसका टेस्ट एकदम से उठ के आता है। और जे एस डब्ल्यू मसाले आज यानी पंद्रह अगस्त को ही लॉन्च हो रहे हैं और अगर आप भी ऑर्डर करना चाहते हैं इन मसालों को तो नीचे दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो अब हम इन्हें ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इस तरह से। और अब हमने वही कढ़ाई ली है जिसमें हमने अभी आलू फ्राई किए थे। हमने इसमें से सारा ऑयल निकाल दिया है, सिर्फ दो चम्मच ऑयल इसमें हमने छोड़ा है। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक का पाउडर, या जिसे जिंजर पाउडर या सौंठ का पाउडर भी कहते हैं। साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और साथ ही इसमें ये साबुत मसाले का पाउडर भी डाल देंगे। इसे लो फ्लेम पर बिल्कुल थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें दही का मिक्सचर डाल देंगे, इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम इसमें तीन चौथाई कप पानी डाल देंगे और अब हम इसमें एक उबाला आने देंगे। गैस का फ्लेम इस समय हम हाई कर देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि दही हमारी फटे ना। इसमें एक उबाला आ गया है तो अब हम इसमें यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और साथ ही ये फ्राई किए हुए आलू डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढक देंगे और ढककर तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। बीच बीच में ढक्कन हटाकर हम इसे इस तरह से चला लेंगे और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच टमाटो केचप। ये ऑप्शनल है, वैसे तो ऑथेंटिक जो कश्मीरी दम आलू होते हैं उसमें ये टमाटो केचप नहीं जाता है, लेकिन क्योंकि हम लोग पंजाबी हैं और थोड़ा सा मुझे लगता है टमाटो केचप इसके टेस्ट को और बढ़ा देगा, तो इसलिए मैं डाल रही हूँ। ये आपकी अपने ऊपर है, आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और लीजिए हमारे कश्मीरी दम आलू बनके तैयार हैं, बहुत ही ज़्यादा Tasty बने हैं फ्रेंड्स। और अब हम इसे गार्निश कर देंगे थोड़ा सा हरे धनिए के साथ और आप इसे रोटी, नान, परांठा या फिर चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप भी इस कश्मीरी दम आलू को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी JOIN कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।